Hey guys, this is Himanshu from Digital About and welcome to the 11th video of our series WordPress Tutorial for Beginner. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हम elementor के फ्री टेम्पलेट को यूज़ करके about us page and contact page कैसे बनाएंगे। सो बिना टाइम से गाइस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो पहले हम गाइस स्टार्ट करते हैं About Us Page से। तो हम यहाँ अबाउट पे आएंगे एंड then edit page पे आएंगे, उसके बाद एडिट विद elementor. अब हम देखते हैं About Us Page के लिए कोई टेम्पलेट है क्या, फ्री वाला ऑफ कोर्स। काफ़ी सारे हैं गाइस, यहाँ पे भी है, यहाँ है, ये मुझे सही लग रहा है, इंसर्ट। तो अब देखो गाइस, ओ ये काफ़ी सही है गाइस, ठीक है, पर इसमें हमें बहुत सारे चेंजेस करने पड़ेंगे। तो पहले हमारा जो थीम कलर है पहले वो डालते हैं। तो हम यहाँ पे आएंगे एडिट हीरो। अभी आप यहाँ पे देखो कि हम एक बना बनाया टेम्पलेट को कैसे अपने हिसाब से एडिट करते हैं। <clears throat> एडवांस में आइए, अब देखो यहाँ पे इन्होंने पहले से टॉप और बॉटम में पैडिंग दे रखा है, तो पहले हम उसे रिमूव करते हैं। ओके, ये बहुत नीचे हो गया, कंट्रोल जेड, ठीक है। पहले हम पीछे के स्टाइल को, पीछे के कलर को रिमूव करते हैं। तो स्टाइल में आएंगे, रिमूव, ठीक है, background overlay remove, background gradient, gradient one, second colour gradient two. तो ये देखो अब ये काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। एंड हम पहले इसे रिमूव करते हैं जो टेक्स्ट है, डिलीट। एंड हम इस डिवाइडर को पहले थोड़ा इंक्रीज़ करते हैं। ओके, इन्होंने डिवाइडर पहले से दे रखा है, thank God. एंड then हम इस गैप को रिमूव करेंगे यहाँ पे, ठीक है। और ये पूरे सेक्शन को हम थोड़ा कम कर सकते हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पे आएंगे एडिट हीरो, ठीक है, एडवांस में आएंगे एंड हम बॉटम से लेफ्ट से कम करना स्टार्ट करते हैं एंड टॉप से भी कम करना स्टार्ट करते हैं। आई थिंक सौ ठीक है एंड यहाँ पे दो सौ सही रहेगा, ठीक है गाइस। हम इसको थोड़ा और ऊपर ले जाते हैं एंड हम लेफ़्ट ज़ीरो राइट ज़ीरो, यहाँ पे हम फिफ्टीन रखते हैं, फिफ्टीन, ठीक है। तो अभी ये कुछ हद तक सही हो गया गाइस। अब हम नीचे आते हैं और हमें ये यहाँ पे नहीं चाहिए तो क्रॉस, ठीक है। अब हम इसका भी कलर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, तो राइट क्लिक करेंगे, एडिट वीडियो सेक्शन में आएंगे। पहले हम इस वीडियो का साइज़ को थोड़ा कम कर दिए, बहुत बड़ा लग रहा है, तो ये ठीक है। एंड देन अगर हम स्टाइल में आते हैं and background type, background overlay, तो पहले बैकग्राउंड ओवरले को रिमूव करते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड में आते हैं, इसे रिमूव करेंगे, gradient and then gradient one और कलर टू ग्रेडियंट टू, ठीक है। और हम इसको भी थोड़ा कम कर सकते हैं। एडवांस में आते हैं, लेट्स ओके, इन्होंने बॉटम से काफ़ी दे रखा है तो हम यहाँ सौ देते हैं। सौ सही लग रहा है, ठीक है। अब गाइज़ यहाँ पे है आवर स्टोरी, तो यहाँ पे हम अपने टीम के बारे में बता सकते हैं। तो हम यहाँ पे लेट्स से आवर टीम लिख सकते हैं, ठीक है। और अपना जो भी कलर है वो यहाँ पे डालेंगे, और ये हार्ट हमें नहीं चाहिए। यहाँ पे कलर लेट्स से हम ब्लैक डालते हैं, ठीक है। एंड टाइपोग्राफी आपको पता ही होगा, रेलवे, ठीक है। और थोड़ा बोल्ड करते हैं, six hundred, I think five hundred, ठीक है। एंड अब हम क्या करेंगे गाइस, अब हम यहाँ पे अपने टीम के बारे में, में बताएंगे। तो उसके लिए गाइस एक आता है इमेज बॉक्स समथिंग, या आप इसे उठाओ यहाँ पे रखो। यहाँ पे आप पहले अपने टीम का फ़ोटो डाल सकते हो, आई मीन अपने टीम मेंबर का। <clears throat> देन यहाँ पे आप उसका नाम डाल सकते हो, एंड देन यहाँ पे आप अपना जो भी है डिटेल्स यहाँ पे डाल सकते हो। और हम इसे यहाँ से रिमूव कर देते हैं, डिलीट। अगर आपके पास दो टीम मेंबर है तो आप दो लोग का यहाँ पे डाल सकते हो। तो हम इसे कॉपी करते हैं, कॉपी पेस्ट, ठीक है। एंड हम इसे यहाँ पे रिमूव करेंगे, डिलीट। एंड देन इसका जो भी मार्जिन पैडिंग है वो सब हम हल्का कम कर सकते हैं। सो पहले हम इसे थोड़ा, इसे हम हज़ार रखते हैं यहाँ पे, ठीक है। और बॉटम से लेट्स से ट्वेंटी करते हैं, ओके फिफ्टी करते हैं, और लेट्स से फोर्टी बॉटम से, टॉप से भी ट्वेंटी। एंड देन हम यहाँ पे आप नाम चेंज कर सकते हो, ठीक है। हम इसे हल्का स्टाइल में आके थोड़ा सही करते हैं, ठीक है। तो हम कंटेंट में आते हैं, पहले आप अपना कंटेंट का कलर को चेंज करो। लेट्स से मैं ब्लैक रखता हूँ, एंड देन अगेन डिस्क्रिप्शन को भी ब्लैक रखता हूँ। एंड पहले हम इमेज में आते हैं, एंड इमेज के बॉर्डर रेडियस को यहाँ पे हम थोड़ा इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो कैसे सर्कल हो रहा है, राइट। तो ये सर्कल सही लग रहा है, सिक्सटी फाइव इज़ फाइन, ठीक है। एंड हम सेम चीज़ copy, right click, paste style, तो ये भी सही लग रहा है गाइस। एंड हम आवर टीम के नीचे एक डिवाइडर को तो लगा ही देंगे, एडिट डिवाइडर, बीच में आएंगे, विड्थ थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे, गैप ज़ीरो करेंगे। अब ये सही लग रहा है गाइस, ठीक है। एंड आप चाहो तो आप इसके नीचे सोशल मीडिया आइकॉन भी लगा सकते हो। तो हम यहाँ पे सपोज लिखते हैं सोशल आइकॉन्स एंड देन इसे हम यहाँ पे डाल सकते हैं। देखो गाइस ये आ गया। एंड इसे हम राउंडेड कर सकते हैं, स्क्वायर कर सकते हैं, सर्कल कर सकते हैं। सो सर्कल इज़ फाइन, ठीक है। सेम चीज़ हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट। तो अब ये गाइस काफ़ी सही लग रहा है, राइट। एंड यहाँ पे आप अपना टीम का वीडियो डाल सकते हो या आपने जो भी काम करा है उसका वीडियो यहाँ पे डाल सकते हो। एंड ये गाइस काफ़ी सही हो गया। एंड अगेन गाइस ऊपर पे यहाँ पे आप अपना Facebook का लिंक डाल सकते हो। आप देखो यहाँ पे टाइटल है एंड देन यहाँ पे लिंक है, तो आप अपना Facebook, ट्विटर, यूट्यूब सबका लिंक यहाँ पे डाल सकते हो। और ये टेक्स्ट को आप चाहो तो हटा भी सकते हो, ज़रूरी नहीं है, ये नहीं रहे तो ही सही लगेगा। यस, ठीक है। और हम गैप को थोड़ा कम कर सकते हैं, तो हम एडिट आवर स्टोरी में आएंगे, not from here, from here, edit advance, let's हम टॉप से थोड़ा 180 रखते हैं, ठीक है। एंड मैं प्लान कर रहा हूँ मैं नीचे से कम करूँ थोड़ा सा, बॉटम से, या यहाँ पे बॉटम से हम करते हैं 60, ठीक है। एंड ये तो सही लग रहा है गाइस, ठीक है। अब हम इसे अपडेट करते हैं और देखते हैं हमारा ये टैबलेट पे कैसा लग रहा है। <clears throat> ओके, सो यहाँ पे भी गाइस ये ऑटोमेटिकली सही हो गया और काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। अब हम आते हैं अपना मोबाइल पे, एंड मोबाइल पे भी गाइस ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। हम इस डिवाइडर का साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ कर सकते हैं। ये सब आप सीख गए हो, आप लोग कर लोगे, मैं यहाँ पे ज़्यादा टाइम देना नहीं चाहता। ओके सॉरी, ये वेट है, मैं कंटेंट में आता हूँ, विड्थ को इंक्रीज़ करता हूँ। Yes, and guys we are done with our about page. Update करते हैं और देखते हैं कैसा दिख रहा है। About us, our team, okay. हम चाहे तो हम इसके बीच का गैप को भी थोड़ा कम कर सकते हैं, तो वो आप सीख गए हो, आप लोग वो चीज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अब गाइस हम अपने Contact Us Page को बना लेते हैं। तो ऊपर आते हैं, contact, edit page, edit with elementor and then my templates, and यहाँ देखते हैं कि कुछ Contact Us Page का टेम्पलेट है या नहीं। तो लेट्स से गाइस हम ये वाला चूज़ कर लेते हैं।
ठीक है, तो ये हमारे यहाँ पे आ चुका है। तो पहले तो गाइस हम हीरो को आ, हमें काम करते हैं, हम प्लस में आते हैं, टेम्पलेट्स में आते हैं, और जो हमने हीरो पेज पहले बना रखा था वो हम चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, लाइक हीरो पोर्टफोलियो और web portfolio, hero portfolio insert. ठीक है गाइस, एंड हम इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा करते हैं। पहले हम इसको यहाँ पे रिमूव करते हैं नीचे वाला को, एंड हम इसको यहाँ पे लेट्स से 400 करते हैं। ठीक है, एंड यहाँ हम हेडिंग देंगे Contact Us, एंड हम इस डिवाइडर के साइज़ को थोड़ा कम करेंगे। अब हम नीचे आएंगे एंड गाइज हम इस तीनों के कलर को थोड़ा चेंज करेंगे। तो right click, edit icon box, style, let's say हम इसे रखते हैं ब्लू। ठीक है, सिमिलरली इसे भी हम ब्लू करेंगे। ओके वेट, पहले हम इसका सब कुछ सही कर लेते हैं एंड then हम इसके स्टाइल को कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो हम आइकॉन हो गया, कंटेंट में आते हैं, इसे हम ब्लैक करते हैं और we can keep it blue as well. ठीक है, एंड then यहाँ पे हम कंटेंट I guess हमें नहीं चाहिए, हम इसे हटा सकते हैं, राइट, और ये सही है। और हम इसको चेंज करते हैं, टेक्स्ट कलर ब्लू। ठीक है, और हम चाहें तो हम नीचे एक बटन भी लगा सकते हैं। सो बटन के लिए हम क्या करेंगे, हम अपने होम पेज पे आएंगे, राइट क्लिक, कॉपी, यहाँ पे आएंगे, पहले एक बटन को यहाँ लगा लेते हैं, button, yes, right click, paste style, and हम इसको पहले ट्रांसपेरेंट से लेट्स से ग्रीन करते हैं, एंड हम सो हम टेक्स्ट कलर को ग्रीन करते हैं एंड इसे हम ट्रांसपेरेंट रखते हैं एंड हम इसे मिडिल में लाएंगे और यहाँ पे इसे साइज़ को हम थोड़ा कम कर सकते हैं, सो लेट्स से, ठीक है। एंड यहाँ हम लिखेंगे ये क्या है, विजिट। विजिट को हम कर सकते हैं लाइक कॉल अस, ठीक है। एंड हमारा यहाँ पे रहेगा बटन में भी सेम कॉल अस, ठीक है। एंड गाइस हम इसको ब्लू ही रखते हैं क्योंकि हमारा सारा कुछ ब्लू है।
ठीक है, और होवर करने पे ये ब्लू हो जाना चाहिए। And text, let's say text को वाइट कर देते हैं। ठीक है गाइस, आप ये सब कर सकते हो अपने हिसाब से। ओके, एंड then हम क्या करेंगे, हम इस पूरे चीज़ को इधर कॉपी करेंगे। तो हम राइट क्लिक करेंगे, डुप्लीकेट, राइट क्लिक, डुप्लीकेट, और हम ये सारा को यहाँ से रिमूव कर देंगे, delete and then right click, delete. अब यहाँ पे हम कर सकते हैं लाइक व्हाट्सएप। अब आप बोलोगे कि यहाँ से व्हाट्सअप कैसे होगा, मैं बताऊँगा आपको। एंड यहाँ पे भी आप व्हाट्सअप कर सकते हो। एंड सेम गाइज यहाँ पे हम डाल सकते हैं call us, WhatsApp us, email us, email, ठीक है। एंड गाइज यहाँ पे भी आप अपना नंबर या जो भी ईमेल आईडी है डाल सकते हो, पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप सीधे एक क्लिक से कैसे कॉल कर सकते हो। तो अभी क्या करना है हमें गाइस, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक आर्टिकल का लिंक दिया है, आपको वहाँ पे क्लिक करना है। तो आप अगर वो आर्टिकल पे क्लिक करोगे तो आप सीधे इस पेज पे आओगे, ठीक है। गाइस आपको यहाँ पे नीचे आना है एंड देन यहाँ पे आपको दिख रहा है क्लिक टू ईमेल, ओके, तो आपको ये कॉपी करना है ऐसे, ठीक है। एंड देन आपको यहाँ पे आना है और ईमेल में जो आपका बटन है एंड ईमेल के इस लिंक में यहाँ पे वो चीज़ पेस्ट करना है। एंड मेक श्योर गाइस कि आपका जो यहाँ पे ईमेल आईडी है, इस जैसे मैंने यहाँ पे फॉर एग्जांपल लिखा है X Y Z at the rate your email dot com, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। दैट्स इट गाइस. और बंदा अगर क्लिक करेगा तो वो सीधे आपके ईमेल आईडी पे जाएगा एंड वो सीधे वहाँ से ईमेल भेज सकता है। सिमिलरली आपको यहाँ पे आना है, क्लिक टू व्हाट्सअप है, इसे कॉपी कीजिए, व्हाट्सअप में आइए, यहाँ पेस्ट कीजिए। सिमिलरली आपको यहाँ क्लिक टू कॉल है, कॉपी कीजिए, यहाँ पे आइए, कंटेंट में आइए, पेस्ट कीजिए। मेक श्योर गाइस कि जो यहाँ पे नंबर लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर, यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर देना है, यहाँ पे आपको अपना व्हाट्सअप नंबर देना है, राइट। उसके बाद क्या होगा, सीधे एक क्लिक से वो आपको व्हाट्सअप या फ़ोन कर सकता है। ऑफकोर्स जब वो फ़ोन से यूज़ करेगा तो। एंड ईमेल आपका सीधे लैपटॉप से भी काम करेगा। मैं आपको वो चीज़ दिखाता हूँ। जैसे सपोज़ मैं ईमेल में आया और मैं यहाँ पे एक ईमेल डालता हूँ, ठीक है, और हम इसे अपडेट करते हैं और हम इसे यहाँ पे न्यू टैब में ओपन करते हैं। हम नीचे आएंगे एंड इस ईमेल पे क्लिक करेंगे, देखो गाइस ये सीधे आपका एक ईमेल का कोई भी ऐप ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे अगर आपका आउटलुक लिंक्ड है, जीमेल लिंक्ड है, तो यहाँ से बंदा सीधे आपको ईमेल भेज सकता है, राइट। सेम केस अगर हम व्हाट्सएप में जाएंगे तो व्हाट्सएप सिंस हम फ़ोन में यूज़ करते हैं तो इसीलिए यहाँ पे नहीं बता रहा है। एंड then आप कॉल के लिए भी चाहो तो आप सीधे कॉल कर सकते हो। देखो यहाँ बोल रहा है pickup pick an app, right. So मैंने वो उस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाओ उसे ओपन करो और ये तीन चीज़ जो है इसे कॉपी करो एंड इट विल वर्क, ठीक है। अब गाइज आपका यहाँ पे आ गया, आ, हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आपका आ गया लोकेशन, तो आपका यहाँ पे जो भी लोकेशन है आप वो दे दो। एंड देन हमारा आखिरी आता है सोशल आइकॉन्स, तो यहाँ पे इसका बैकग्राउंड हम चेंज करेंगे, इसे हम आई गेस वाइट कर देते हैं, और we can do one thing, primary colour को हम वाइट करते हैं एंड सेकेंडरी को हम ग्रीन करते हैं। तो ऐसे ये काफ़ी सही लग रहा है अभी, ठीक है। एंड हमारा कॉन्टैक्ट पेज भी बन चुका है। अगर हम फ़ोन टैबलेट में देखें तो यहाँ पे भी काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है। एंड अगर हम मोबाइल में देखें तो यहाँ पे भी ये सही लग रहा है। एंड गाइज एक और चीज़, आप एक काम करना, आप अपना सारा कॉन्टैक्ट नंबर एंड ईमेल यहाँ पे भी दे देना, राइट, कि बंदा अगर लैपटॉप से ओपन कर रहा है तो वो यहाँ से आपका नंबर कॉपी करके कॉल कर सकता है, एंड अगर फ़ोन से कर रहा है तो वो इस बटन से डायरेक्टली कर सकता है, ओके। एंड ऑल्सो गाइज यहाँ पे हमें अपना आइकॉन भी चेंज करना है, तो हम कॉलर्स में आते हैं, कंटेंट, आइकॉन लाइब्रेरी, ये फ़ोन चूज़ किया, इंसर्ट। अब व्हाट्सएप में आते हैं एंड ईमेल में आते हैं, ठीक है। एंड ऑल्सो वैसे ये Contact Us Page है, तो हमें यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म पे लगा देना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ आएंगे नीचे एंड देन पहले आप अपने डैशबोर्ड पे आओ, कॉन्टैक्ट पे आओ, कॉन्टैक्ट फॉर्म में आओ, इस शॉर्ट कोड को कॉपी करो, यहाँ पे आओ एंड देन हम यहाँ पे शॉर्ट कोड टाइप करेंगे, इसे यहाँ से ड्रैग करेंगे, छोड़ेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे, तो हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म यहाँ पे आ चुका है। एंड हम चाहे तो हम एक हेडिंग भी यहाँ पे दे सकते हैं, लेट्स ले, ठीक है, बीच में रहेगा। स्टाइल इसका पहले हम चेंज करते हैं वाइट एंड, ठीक है, एंड स्टाइलिंग स्टाइलिंग आप सब यहाँ पे कर सकते हो। और ये टैबलेट और फ़ोन दोनों में सही लग रहा है। तो गाइस हमने फाइनली अपना about us page and contact us page बना लिया है।
सो आई होप आप लोग यहाँ पर सीखे होंगे कि हम elementor के फ्री टेम्पलेट को यूज़ करके about us page and contact us page कैसे बनाते हैं। एंड गाइस अगर आप ये सीरीज़ को स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हो एंड आपने ये सीरीज़ को देख के ही अपने साइट को बनाया है तो मेरा आपसे यहाँ पे एक रिक्वेस्ट है, आप अपने वेबसाइट के यूआरएल को नीचे कमेंट करो एंड मैं पर्सनली जाके हर एक वेबसाइट को चेक करूँगा और मुझे जो भी वेबसाइट सही रहेगा मैं आप लोग को एक दिल दूंगा, और जो भी वेबसाइट को मुझे थोड़ा इंप्रूवमेंट का रिक्वायरमेंट होगा मैं ट्राई करूँगा कि मैं कमेंट में ही उसका सजेशन दे दूँ, नहीं तो मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना के ले आऊँगा। और सो अगर आप लोग को किसी और चीज़ में डाउट है या आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो, मैं ट्राई करूँगा कि मैं उस पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना के ले आऊँ। एंड गाइज अगर वीडियो पसंद आ रहा है, अगर वीडियो सही लग रहा है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you watching guys, see you next time, take care.